आज है हम मुंबई की कमपनी अर्जाइल एजुकेशन के चेर्में अनिल नागपाल के साथ जिन्नोंने अभी विद्या भालती डेवोर्डिंग पब्लिक स्कूल के साथ टाइप किया है तो सर अपने बारे में कुछ बताईए आपने अर्जाइल एजुकेशन लगबग दस साल कुरानी कमपनी है और हमने एजुकेशन और टीचिंग फील्ड में सिर्फ इंडिया में ही नहीं इंडिया के बहार भी बहुत सा काम किया इन दस सालों में आप इस स्कूल के साथ जो आपा टायक हुआ है उसके बारे में मुश्कुछ बताईए तो हम कोशिश यह करेंगे कि यह अच्छी चीजों को रिटेन करते हुए जो नई चीजें लाई जा सकती है जो भारत के बड़े शहरों में जैसे दिल्ली है बॉंबेही यहां पर बहुत कुछ नया हो रहा है विदेशों में बहुत कुछ नया हो रहा है उन चीजों को लेकर ता कि हम इन गाउं में इन चोटे शहरों में हर्याना में हम बच्चों को बहतर शिक्षा दे पाएं तो आप ऐसा क्या नया लेकर आ रहे हैं और में बताईगे देखिए मैं आपको बदाता हूं जब मैंने यहां पे स्कूल विजिट किये तो मैं एक छोटा सा किस्ट आपक आपको बच्चे ने मुझे एक बात बोली कि हमारे यहां पर जो इंग्लिश के टीचर हैं वो इंग्लिश भी हिंदी में पढ़ाते हैं तो शुरू में यह बात मुझे बड़ी अटपटीस ही लगी लेकिन बाद में मुझे समझ में आया कि इन शिक्षकों की गलती नहीं है यहां पर इन्हें उस तरह का एक्स्पोजर नहीं मिला है तो हमारी कमपनी यह स्कूल के टीचर्स को भी ट्रेन करेगे और बच्चों को एक इस तरह का ट्रेनिंग देंगे ताकि वो स्पोकन इंग्लिश में एक अच्छा या इंग्लिश में एक अच्छा परफॉर्मेस दे तो उसमें वो लिखने में पढ़ने में ठीक कर लेते हैं, लेकि जब भी कहीं उनको खड़े उकर बात करनी होती है, तो उसमें उनका confidence नहीं आपाता है. तो हम spoken English पर focus रखते हुए, बच्चों में एक confidence बढ़ाएंगे, ताकि वो आगे corporate जगत में जब जाएं, या दूसरे देशों में जाएं, या higher studies के लिए जाएं, वो अच्छा perform करना है. इसके अलावा और आप किस-किस चीज़ पर focus करने वाले हैं? हाँ, मैं आपको बताता हूँ, जैसे science है, science में बहुत सी नहीं चीज़े आ रही है, हमने देखा कि इंडिया में और इंडिया के बाहर एक 3D live science lab बहुत प्रचलित है, लेकिन यहां हर्याना में मुझे यह चीज़ नहीं दिखाई तो यह पहली बार हम इसको introduce करने जा रहे ह में बच्चों की science के तरफ रूची और बढ़ेगी और उसमें उनका ध्यान बहुत अच्छा जाएगा पढ़ाई करने में उपहतर रहे हैं, not only this मैं आपको बताता हूँ, robotics और space science कुछ ऐसे subjects हैं, जिसमें बच्चों की रूची बहुत सालों से रही है, लिकिन इस area के school, इस सिक्षा से अपने बच्चों को वल्चित रह रहे थे, तो हम robotics और space science जैसे subjects भी introduce करेंगे, जिसमें बच्चे और अच्छा पढ़ाएंगे, मैं एक और बात आपको तरह चाहँआँ, mathematics में, हमारे ancient time में vedic maths काफी अच्छा एक टूल था, जो modern mathematics ने उसको replace कर दिया, अब हमने यहां school में, यह modern maths के साथ में, ancient science का vedic और abacus जैसे tools का इस्तमाल करके, हम बहतर mathematics में टीचिंग करवाएंगे बच्चों की, तांकि वो इसमें और अच्छा परफॉर्म कर पढ़ेंगे, तो आपका focus क्या सिर्फ टीचिंग पर ही रहेगा? यह बहुत अच्छा आपने सवाल किया, हम सिर्फ टीचिंग पर ही नहीं, बच्चों की फिजिकल अक्टिविटी पर भी घ्याद देंगे, हम एक नई टेक्नीक लेकर आ रहे हैं, जिसमें प्रॉप बेस फिजिकल अक्टिविटी उसको कहते हैं, आपको इसके बरे में और जानना हो तो स्कूल में जाकर कि वो आपके स्कूल में अपने बच्चों का अर्मिशन कराएं, हाँ, देखे क्या है कि आम तौर पे हम बच्चों को सिर्फ एकी बार बोलते हैं, बैठके पढ़ो, पढ़ो और पढ़ो, लिकिन बच्चों का मान लगता है खेलने में, हम क्यों ना कुछ ऐसा करें कि बच् स्कूल अप्ट संचालित कर रहे हैं, उसमें बच्चे को भीजें और उनको इस नई टेक्नीक से जो नया सीखने को मिल रहा है, उसमें मदद मिलेगी, उसमें बच्चों को भीजें और उनका चहु मुखी विकास करने में हमारी मदद करें Thank you sir, all the best Thank you